Hello friends, welcome to NET JRF Mind. अभी तक हमारी पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की चार क्लासेस हो चुकी हैं, जिसमें सबसे पहले हमने सिलेबस डिस्कस किया था, ठीक है। उसके बाद हमने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का मीनिंग क्या होता है और उसका विकास कैसे हुआ ये देखा था। देन हमने साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी को समझा। उसके बाद हमने क्लासिकल थ्योरी को समझा, ठीक है। लास्ट क्लास में हमने क्लासिकल थ्योरी को पढ़ा था। तो क्लासिकल थ्योरी से रिलेटेड थिंकर कौन सब हैं आपके? Henri Fayol, Gulick and Urwick, Mooney and Reilly, ठीक है। ये आपके क्लासिकल थ्योरी से रिलेटेड थिंकर हैं। तो आज की इस क्लास में हम कवर करने वाले हैं M.P. Follett को, Mary Parker Follett, Chester Bernard को, ठीक है, और Human Relation Theory को। तो क्योंकि हम आज की क्लास में काफ़ी सारे टॉपिक्स को कवर करेंगे, इसलिए हो सकता है कि आज की क्लास आपकी थोड़ी सी लंबी हो जाए, ठीक है, अप्रोक्स वन आवर की हो सकती है। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को पूरा देखना, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और एक और चीज़, आप लोगों के बहुत सारे सवाल आ रहे थे कि ये कोर्स कब कंप्लीट होगा, है ना, और P Y Q, P Y Q की वीडियो के लिए भी आप बोल रहे हैं। तो मैं आपको बता दूं कि ये कोर्स जो हमारी यूनिट नाइन है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन की, ये जल्दी ही कंप्लीट होने वाली है, ठीक है। और हर यूनिट से रिलेटेड हम जो है पी वाई क्यू की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आऊँगी, ठीक है। हर यूनिट से रिलेटेड हम पी वाई क्यू करेंगे, इसलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है कि बुक नहीं मिल रही है यूनिट वाइज पी वाई क्यू की, है ना। तो परेशान मत होइए, हम हर यूनिट के लिए एक सेपरेट क्लास लाएंगे पी वाई क्यू से रिलेटेड, जिसमें आपके 10 साल के P Y Q previous year question discuss किए जाएंगे, ठीक है। मैं सोच रही थी कि आपका पहले जो थ्योरीज़ है ना, पहले हम थोड़ा समझ लेते हैं, पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम पी वाई क्यू करेंगे, तभी तो हम देख पाएंगे ना कि कितने क्वेश्चन हम सॉल्व कर पा रहे हैं। अगर मैं अभी आपके लिए पी वाई क्यू की कोई वीडियो लेकर आती हूँ तो उसमें ऐसे क्वेश्चन होंगे शायद जो आपने ना पढ़े हों अभी, ठीक है। तो इसलिए जैसे ही हमारी ये यूनिट कंप्लीट होगी, हम पी वाई क्यू इस यूनिट से रिलेटेड डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो अच्छा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो अ, हमारी तीन चार क्लासेस हो चुकी हैं, आप उन क्लासेस को भी ज़रूर देख लें, ठीक है, और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर वीडियो आप तक पहुंच पाए। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं M.P. Follett के बारे में, Chester Bernard के बारे में और Human Relation Theory को देखने वाले हैं, ठीक है। चलिए देखिए, इसके बाद आगे की जो क्लास होगी वहाँ पर हम समझेंगे कि बिहेवियरल थ्योरी क्या होती है, ठीक है, डिसीजन मेकिंग थ्योरी क्या होती है, मोटिवेशन थ्योरी क्या है, पीटर ड्यूकर का एमबीओ, एमबीओ का मतलब क्या होता है, मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ठीक है, इकोलॉजिकल अप्रोच क्या है। तो ये सारी थ्योरी भी हम आने वाली क्लासेस में देखेंगे, इसलिए आप इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है। तो देखिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं, मैरी पार्कर फॉलेट।
तो फ्रेंड्स, मैरी पार्कर फोलेट ऐसी पहली थिंकर थी जिन्होंने एडमिनिस्ट्रेशन के एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट के जो है एक सोशियोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल डायमेंशन को कवर किया था। ठीक है, अभी तक हमने क्या देखा था, जितने भी हमने थिंकर के बारे में पढ़ा था, सबसे पहले हमने साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी के टेलर के बारे में पढ़ा था ना, उसके बाद हमने क्लासिकल थ्योरी को देखा था। तो सब जो है एक संगठन के, ऑर्गेनाइजेशन के एक टेक्निकल पार्ट पर ज़्यादा बल दे रहे थे। किसी ने भी क्या एक संगठन में एक ह्यूमन डायमेंशन की बात करी, क्या मानव की बात करी किसी ने भी? नहीं ना, सब लोग इग्नोर कर रहे थे। तो इसीलिए जो आपकी मैरी पार्कर फोलेट हैं, ये ऐसी पहली थिंकर हैं जिन्होंने एक ऑर्गेनाइजेशन के सोशियोलॉजिकल, ठीक है, एंड फिजियोलॉजिकल डायमेंशन को कवर किया। She brought out the human dimension of organisation. ठीक है, इन्होंने पहली बार एक ऑर्गेनाइजेशन, एक संगठन के ह्यूमन डायमेंशन को कवर किया। अभी तक जितने भी थिंकर थे उन सब ने यही कहा था कि जो एक संगठन है, ठीक है, इसके इकोनॉमिक डायमेंशन को उन्होंने ज़्यादा देखा था, टेक्निकल डायमेंशन को देखा था, लेकिन एक संगठन किससे मिलकर बनता है, ह्यूमन से मिलकर बनता है ना, तो ह्यूमन ही उसको जो है ऑर्गेनाइज करते हैं, मैनेज करते हैं, है ना। तो, तो सबने जो है इस चीज़ को इग्नोर किया था। इसीलिए ये क्वेश्चन यहाँ पर आया हुआ है कि ऑर्गेनाइजेशन के सोशियोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल डायमेंशन को सबसे पहले किसने कवर किया या ये किससे रिलेटेड है। ठीक है, तो आप याद रखना ये मैरी पार्कर फोलेट से रिलेटेड है। चलिए देखिए, ये M.P. Follett की कुछ बुक्स के नाम हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट बुक है, आप इनको ज़रूर याद कर ले। ठीक है, the speaker of the house of representative, ये 1896 में पब्लिश हुई थी। ठीक है, दूसरी बुक है इनकी द न्यू स्टेट, जो कि 1920 में पब्लिश हुई थी। तीसरी बुक है इनकी क्रिएटिव एक्सपीरियंस, जो कि 1924 में पब्लिश हुई थी। ठीक है, चौथी बुक है इनकी डायनेमिक एडमिनिस्ट्रेशन, जो कि 1941 में पब्लिश हुई थी। यहाँ से क्वेश्चन आ चुका है, क्रिएटिव एक्सपीरियंस जो है पूछा गया है कि ये किसकी बुक है लास्ट ईयर के क्वेश्चन में। ठीक है, द न्यू स्टेट किसकी बुक है, ये दोनों बुक्स आ चुकी हैं, इसीलिए ये चारों बुक बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लेना। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। देखिए, मैरी पार्कर फोलेट ने एक कॉन्सेप्ट दिया था कॉन्फ्लिक्ट एंड इंटीग्रेशन का। ठीक है, तो कॉन्फ्लिक्ट एंड इंटीग्रेशन के कॉन्सेप्ट में मैरी पार्कर फोलेट ने क्या कहा, कॉन्फ्लिक्ट का मतलब क्या होता है, संघर्ष, ठीक है, विवाद होना। तो conflict in organisation are inevitable due to individual differences of opinions and interest. तो मैरी पार्कर फोलेट ने कहा कि एक संगठन में संघर्ष का होना अनिवार्य है। ठीक है, किस क्यों अनिवार्य है, क्योंकि हर इंडिविजुअल के जो ओपिनियन होते हैं, उनके जो इंटरेस्ट होते हैं, वो क्या होते हैं, अलग-अलग होते हैं, है ना, सबके विचार अलग-अलग होते हैं, सबके हित अलग-अलग हैं, इसीलिए एक संगठन में कॉन्फ्लिक्ट का होना क्या है, अनिवार्य है, due to individual differences of opinions and interest. ठीक है, Mary Parker Follett Mary Parker Follett ने साथ में ये भी कहा कि conflict is not harmful, conflict जो है हार्मफुल नहीं है, ठीक है, बट ए नॉर्मल प्रोसेस, एक नॉर्मल प्रोसेस है and should be handled in constructive way, और इसको एक कंस्ट्रक्टिव वे में हमें क्या करना चाहिए, हैंडल करना चाहिए, ठीक है। तो she propounded the idea of constructive conflict to solve conflict, ठीक है। तो मैरी पार्कर फॉलेट ने कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने के लिए क्या आइडिया दिया, कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट का, कि जो कॉन्फ्लिक्ट है ना आप उसको एक कंस्ट्रक्टिव तरीके से क्या कीजिए, सॉल्व कीजिए, ठीक है। एक संगठन में संघर्ष का होना अनिवार्य है, जो कि बिल्कुल भी हार्मफुल नहीं होता है। संघर्ष क्यों होगा, क्योंकि सबके ओपिनियन जो हैं, इंटरेस्ट जो हैं वो अलग-अलग हैं, हर इंडिविजुअल के अलग-अलग हैं, ठीक है। इसीलिए मैरी पार्कर फोलेट ने एक आइडिया दिया कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट का, कि आप इस कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व कर सकते हो लेकिन कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट के द्वारा, ठीक है, एक रचनात्मक तरीके से आप इसको सॉल्व कीजिए। ये इंग्लिश का वर्ड याद रखना, क्वेश्चन यही आता है, ठीक है, कि कंस्ट्रक्टिव कॉन्फ्लिक्ट का जो आइडिया है वो किस थिंकर से रिलेटेड है, आप याद रखना मैरी पार्कर फोलेट से, ठीक है। आपके सामने सपोज कीजिए कोई लाइन दी हुई हो, उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट की बात की जा रही है, संघर्ष की बात की जा रही है, ठीक है, कि कॉन्फ्लिक्ट इन ऑर्गेनाइजेशन, तो आपके लिए अगर आपने ये पढ़ा है टॉपिक, ठीक है, एक आइडिया आपको मिल गया कि कॉन्फ्लिक्ट के बारे में किसने बात की थी, मैरी पार्कर फोलेट बात कर रही है ना, और किसी ने तो बात नहीं की है, इसीलिए ऐसे आपको थोड़ा लॉजिकल काम करना होगा, ठीक है, वो हम देखेंगे पी वाई क्यू डिस्कस करते समय। देखिए तो कॉन्फ्लिक्ट एंड इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट कौन दिया है, मैरी पार्कर फोलेट दी हैं। देखिए अब वो कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने का एक कंस्ट्रक्टिव तरीका बताई हैं, ठीक है। तो मैरी पार्कर फोलेट ने कहा कि three ways of solving conflict, कि तीन तरीके हैं कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने के, ठीक है। पहला तरीका मैरी पार्कर फोलेट ने कहा कि डोमिनेशन, ठीक है, दूसरा कॉम्प्रोमाइज़, तीसरा इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन को M.P. Follett ने बेस्ट मेथड बताया है, ठीक है। तो डोमिनेशन क्या है, डोमिनेशन को समझते हैं। देखिए कोई दो व्यक्ति हैं, इनके बीच में क्या हो गया है, विवाद उत्पन्न हो गया है, ठीक है, संघर्ष हो गया है, कॉन्फ्लिक्ट हो गया है। तो डोमिनेशन का मतलब ये है ना कि ये जो व्यक्ति है ये अपने विचार को इस पर क्या करेगा, थोप देगा। हो सकता है कि ये ज़्यादा पावरफुल हो, ये थोड़ा कमज़ोर हो, ठीक है, तो ये क्या करेगा, इस व्यक्ति पर डोमि-, डोमिनेंट करेगा, ठीक है, इस पर डोमिनेशन करेगा, अपना आधिपत्य जमा लेगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोनों को तो लाभ नहीं हुआ, इस व्यक्ति का जो विचार थे वो तो दब कर रह गए, ठीक है। तो डोमिनेशन का मतलब यही तो होता है। तो यहाँ पर वन पार्टी जीतेगी, ठीक है, एक पार्टी जीतेगी, एक पार्टी का दूसरी पार्टी पर क्या हो जाएगा, डोमिनेशन हो जाएगा, ठीक है, पावरफुल होने की वजह से।
तो मैरी पार्कर फोलेट ने कहा कि एक तरीका तो है भाई कॉन्फ्लिक्ट को सॉल्व करने का डोमिनेशन, ठीक है, कि आप डोमिनेशन करके जीत जाइए। दूसरा तरीका है कॉम्प्रोमाइज़। कॉम्प्रोमाइज़ का मतलब क्या होता है कि जैसे कि ये दो व्यक्ति हैं, ठीक है, इनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट हो गया है, तो दोनों के अपने अपने विचार हैं, लेकिन हो सकता है कि एक व्यक्ति को कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ जाए, सेक्रीफाइस करना पड़ जाए कि ठीक है भाई आपके ही विचार ज़्यादा सही हैं, ठीक है, तो इसने कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, ये शांत हो गया। यहाँ पर भी कहीं ना कहीं पावरफुल और एक वीकनेस का कॉन्सेप्ट हमें दिख रहा है, हो सकता है वो पावरफुल होगा, इसीलिए इसने क्या कर लिया, कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया, सेक्रीफाइस कर दिया, ठीक है। तीसरा तरीका है फ्रेंड्स इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन को मैरी पार्कर फोलेट ने बेस्ट मेथड बताया है। बेस्ट मेथड क्यों कहा है? क्योंकि इंटीग्रेशन में क्या होता है, इंटीग्रेशन में जो दोनों ही पक्ष जो हैं दोनों की सुनी जाती है, ठीक है, दोनों का मिलाकर एक रास्ता निकाला जाता है, ठीक है, दोनों का मिलाकर जो सही होता है एक रास्ता निकाला जाता है, तो इसी को कहते हैं इंटीग्रेशन। यहाँ पर दोनों को लाभ होता है, इसीलिए मैरी पार्कर फोलेट ने इंटीग्रेशन को बेस्ट मेथड बताया है, ठीक है। तो ये थे three way of solving conflict M P Follett के, डोमिनेशन, कॉम्प्रोमाइज़ और इंटीग्रेशन, ठीक है। नोट्स बना लेना आप साथ में। चलिए आगे चलते हैं। देखिए मैरी पार्कर फोलेट ने ये new concept of power, power का एक कॉन्सेप्ट दिया था, ठीक है। तो पावर के बारे में सबसे पहले उन्होंने क्या क्या कहा कि व्हाट इज़ पावर, पावर क्या होती है? तो power is the ability to make things happen, to initiate change, ठीक है। तो पावर क्या है फ्रेंड्स? पावर जो है कुछ भी बदलाव की एक बदलाव आप पावर के द्वारा ला सकते हैं ना, तो पावर के द्वारा आप क्या कर सकते हैं, एक बदलाव ला सकते हैं, ठीक है, चीज़ों को घटित कर सकते हैं। तो पावर में ही वो क्षमता होती है ना, एबिलिटी होती है। देखिए she distinguishes between power over and power with, ठीक है। तो M.P. Follett जो हैं वो पावर ओवर और पावर विद में क्या करती हैं, एक अंतर करती हैं। यहाँ पर आपको पावर ओवर और पावर विद को समझना होगा, ठीक है। देखिए पावर ओवर का मतलब क्या होता है, व्हाट इज पावर ओवर? देखिए तो पावर ओवर का क्या मतलब होता है कि सपोज करिए कोई बॉस है, ठीक है, ये उसके क्या हैं, कलीग हैं, ठीक है, कर्मचारी हैं या सर्वेंट्स मान सकते हैं। तो यहाँ पर पावर ओवर का ये मतलब होता है कि आप किसी से फोर्सफुली काम करा रहे हैं, ठीक है, फोर्सफुली ज़बरदस्ती काम करा रहे हैं, ठीक है। तो ये तो हो गया पावर ओवर, ज़बरदस्ती काम कराना, फोर्स करना उसको, ठीक है। पावर विद क्या होता है? पावर विद का मतलब है कि सभी व्यक्ति अपनी मर्जी से काम करें, ठीक है। तो मैरी पार्कर फोलेट ने कहा कि एक संगठन में पावर ओवर नहीं बल्कि पावर विद के कॉन्सेप्ट को, पावर विद के विचार को अपनाना चाहिए, ठीक है। तो इन्होंने M.P. Follett ने पावर ओवर और पावर विद के बीच में क्या किया था, अंतर किया था, ठीक है। तो अगर आपसे पूछ ले कि पावर ओवर या पावर विद का कॉन्सेप्ट किससे रिलेटेड है, तो M.P. Follett से रिलेटेड है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं।
देखिए M.P. Follett ने लीडरशिप के बारे में क्या कहा है, तो M.P. Follett ने कहा कि leader is not only influences his और her group but also influenced by it, कि लीडर जो होता है वो सिर्फ दूसरों से प्रभावित, दूसरों को प्रभावित करता ही नहीं है बल्कि दूसरों से प्रभावित होता भी है, ठीक है। लीडर कौन होता है? वो सिर्फ दूसरों से, दूसरों को प्रभावित करता ही नहीं है बल्कि वह दूसरों से प्रभावित होता भी है, but also influenced by it, ठीक है। तो she called this relationship as circular response और सर्कुलर लीडरशिप। ये क्वेश्चन आया हुआ है आपके लास्ट ईयर में कि सर्कुलर लीडरशिप का कॉन्सेप्ट किससे रिलेटेड है, तो ये हमारा किससे रिलेटेड है, M.P. Follett से रिलेटेड है, ठीक है। तो M.P. Follett से रिलेटेड है। तो लीडरशिप को भी उन्होंने कहा कि तीन टाइप की लीडरशिप होती हैं। M.P. Follett ने कहा तीन टाइप की लीडरशिप होती हैं, leadership of position, leadership of personality, leadership of function, ठीक है। देखिए लीडरशिप ऑफ पोजीशन क्या है कि आप किसी पोजीशन पर हैं, ठीक है, तो आपके पास पावर है, leadership of position. Leadership of personality क्या होती है कि आपकी पर्सनैलिटी में कुछ ऐसा है कि दूसरे आपसे प्रभावित होते हैं, ठीक है, तो आपकी पर्सनैलिटी की ये पावर है। लीडरशिप ऑफ फंक्शन क्या हो गया, लीडरशिप ऑफ फंक्शन ये है कि आप काम इतना अच्छा करते हैं, ठीक है। तो जो लीडरशिप ऑफ फंक्शन है, M.P. Follett ने इसको बेस्ट बताया है। क्यों? क्योंकि ये जो लीडरशिप होगी ये पोजीशन एंड पर्सनैलिटी दोनों को, दोनों इसके अंदर आ जाएंगे, ठीक है। This leadership holds both position and personality, तो दोनों लीडरशिप जो है आपकी लीडरशिप ऑफ फंक्शन में आ जाती है, ठीक है। तो तीन टाइप की लीडरशिप बताई थी। आगे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, तो M.P. Follett, Mary Parker Follett हमारा यहाँ पर कंप्लीट हो जाता है। अभी नेक्स्ट टॉपिक हम स्टार्ट करेंगे Chester Bernard का, ठीक है। तो एक बार रिवाइज कर लें कि हमने M.P. Follett के बारे में क्या सब देखा, ठीक है। देखिए हमने M.P. Follett के बारे में सबसे पहले देखा था कि M.P. Follett पहली ऐसी थिंकर हैं जिन्होंने सोशियोलॉजिकल एंड फिजियोलॉजिकल डायमेंशन पर ध्यान दिया एक एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है। इन सबसे पहले इन्होंने ही एक ह्यूमन डायमेंशन को दिखाया ऑर्गेनाइजेशन का, ठीक है। इसके बाद हमने जो है बुक्स ऑफ फॉलेट देखी थी, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। क्रिएटिव एक्सपीरियंस किसकी बुक है, M.P. Follett की। उसके बाद हमने M.P. Follett का कॉन्फ्लिक्ट और इंटीग्रेशन का कॉन्सेप्ट देखा, ठीक है। उसके बाद हमने थ्री वे देखे to solving conflict, domination, compromise और इंटीग्रेशन, ठीक है। उसके बाद हमने न्यू कॉन्सेप्ट ऑफ पावर को समझा, जहां हमने पावर ओवर और पावर विद को समझा, ठीक है। इसके बाद हमने लीडरशिप का कॉन्सेप्ट समझा, तीन टाइप की लीडरशिप हमने देखी, leadership of position, leadership of personality, leadership of function, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा M.P. Follett ख़त्म हो जाता है और अभी हम एक नया टॉपिक स्टार्ट करते हैं और हमारा नेक्स्ट टॉपिक है Chester Bernard.
फ्रेंड्स, Chester Bernard को spiritual father of the social system school भी कहा जाता है, ठीक है। तो किसको कहा जाता है spiritual father of the social system school? Chester Bernard को, ठीक है। He further developed the idea of Mary Parker Follett. तो जो मैरी पार्कर फॉलेट के अभी हमने विचार देखे, उसको आगे किसने डेवलप किया है? Chester Bernard ने किया है। देखिए, ये Chester Bernard की दो बुक हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। द फंक्शंस ऑफ एग्जीक्यूटिव जो कि 1938 में पब्लिश हुई थी, ठीक है। ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट 1948 में ये पब्लिश हुई थी, ठीक है। तो ये दो बुक हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं Chester Bernard की। उसके बाद Chester Bernard की जो है एक थ्योरी है, theory of contribution satisfaction equilibrium, ठीक है। तो इसमें क्या बोलते हैं Bernard? According to Bernard, survival of organisation depends on the maintenance of an equilibrium between the contribution and satisfaction of its participant. तो बर्नार्ड यहाँ पर कहते हैं कि एक ऑर्गेनाइजेशन का जो सर्वाइवल है वो डिपेंड करता है किस चीज़ के मेंटेनेंस या इक्वलिब्रियम, इक्वलिब्रियम संतुलन पर, किस चीज़ के बीच में? Contribution and satisfaction. सपोज करिए ये एक कंपनी है, ठीक है, ये इसके जो हैं कर्मचारी हैं, ये इसमें कुछ कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है, काम कर रहे हैं, काम कर रहे हैं, इट मीन्स कि कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, ठीक है, कुछ योगदान दे रहे हैं। वापस से कंपनी की तरफ से इनको भी तो कुछ मिलता है ना, सैलरी, बोनस जो भी मिलता है, तो इनको सेटिस्फैक्शन आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो एक ऑर्गेनाइजेशन का जो सर्वाइवल है वो डिपेंड करता है किस चीज़ के बीच में, कि कंट्रीब्यूशन और जो ये इनका सेटिस्फैक्शन है, इनके बीच में एक इक्वलिब्रियम होना चाहिए, एक संतुलन होना चाहिए, ठीक है। इनके जो पार्टिसिपेंट है उन, उनके बीच में क्या होना चाहिए, एक संतुलन होना चाहिए, ठीक है। देखिए, survival of organisation depends on the maintenance of an equilibrium between the contribution and satisfaction of its participants, ठीक है। तो ये थ्योरी किसकी है? ये Chester Bernard की थ्योरी है, theory of contribution satisfaction equilibrium, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, Chester Bernard ने तीन एलिमेंट बताए हैं एक ऑर्गेनाइजेशन के, ठीक है। एक संगठन में तीन एलिमेंट्स का होना जरूरी है और जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट Chester Bernard ने कम्युनिकेशन को बताया है, ठीक है। तो पहला कम्युनिकेशन हो गया कि एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, सॉरी, एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो है कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। और दूसरा है विलिंगनेस टू वर्क, काम करने की इच्छा का होना, टू सर्व, ठीक है, तभी तो ऑर्गेनाइजेशन आगे बढ़ेगा ना। तो तीसरा है कॉमन पर्पज़, कोई भी संगठन हो उसका एक कॉमन पर्पज़ होता है, एक निश्चित उद्देश्य होता है, ठीक है, ऑब्जेक्टिव होता है। तो तीन एलिमेंट क्या बताए हैं Chester Bernard ने ऑर्गेनाइजेशन के, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, कम्युनिकेशन, विलिंगनेस टू वर्क और कॉमन पर्पस, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं।
देखिए ये Chester Bernard की एक्सेप्टेंस थ्योरी ऑफ अथॉरिटी है, ठीक है। यहाँ पर क्या कहते हैं, तो यहाँ पर Chester Bernard कहते हैं कि एक्सेप्टेंस थ्योरी ऑफ अथॉरिटी का मतलब क्या होता है। इसका मतलब होता है कि superior can exercise authority only when it is accepted by subordinate, कि कोई भी जो सुपीरियर है, ठीक है, सुपीरियर अपनी अथॉरिटी को केवल तभी उसको एक्सरसाइज कर सकता है जब इसको जो, जो उनके सबॉर्डिनेट है ना उसको एक्सेप्ट करें, ठीक है। ये बॉस है और ये इसके क्या है, ये सबॉर्डिनेट है, इसके कर्मचारी होंगे, ठीक है। तो ये अपनी अथॉरिटी, जो इसकी अथॉरिटी है, इसको तभी ये लागू कर सकता है जब ये जो इसके कर्मचारी हैं ये इसके ऑर्डर को फॉलो करें, माने, ठीक है। और इस चीज़ को Chester Bernard ने क्या कहा है, the acceptance of authority is facilitated by the zone of indifference. ये टर्म बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी इंपॉर्टेंट होता है मैं आपको बताकर चलती हूँ, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। कौन सा, देखिए जोन ऑफ इंडिफरेंस, ये काफ़ी बार पेपर में पूछ चुके हैं, ठीक है, कि जोन ऑफ इंडिफरेंस का जो आइडिया है वो किससे रिलेटेड है, Chester Bernard से रिलेटेड है, ठीक, ठीक है। तो देखिए, तो उन्होंने क्या कहा, जोन ऑफ इंडिफरेंस का मतलब क्या होता है। जोन ऑफ इंडिफरेंस का मतलब होता है फ्रेंड्स कि सपोज करिए ये कोई ऑफिस है, ठीक है, यहाँ पर ये जो है बॉस है और ये क्या है, कर्मचारी हैं, ठीक है। तो ये जो बॉस है ये इन्हें जो ऑर्डर देगा, ठीक है, तो ये सिर्फ इस ऑफिस के अंदर ही इस ऑर्डर को फॉलो करेंगे, ऑफिस से बाहर अपने बॉस का ऑर्डर फॉलो करने के लिए कोई भी बाध्यता इन कर्मचारियों के ऊपर नहीं है, ठीक है। तो एक जोन इन्होंने डिसाइड कर दिया, कौन सा जोन, ऑफिस का जोन, ठीक है, कि ऑफिस की सीमा के अंदर ही आप हमारे बॉस हैं, हम आपके ऑर्डर को फॉलो करेंगे, अदरवाइज बाहर हम नहीं करेंगे, ठीक है। तो इसी आइडिया को इन्होंने क्या कहा, जोन ऑफ इंडिफरेंस का आइडिया कहा, ठीक है। तो acceptance theory of authority, I hope कि आपको समझ आ गई होगी कि कोई भी सुपीरियर अपनी अथॉरिटी को तभी एक्सरसाइज कर सकता है जब उनके जो सबॉर्डिनेट हैं उसको एक्सेप्ट करें, उसको माने, और इस आइडिया को जोन ऑफ इंडिफरेंस कहा जाता है, ठीक है। देखिए आगे देखते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा Chester Bernard का जो टॉपिक है वो कंप्लीट हो जाता है। तो एक बार देख लेते हैं कि क्या सब हमने पढ़ा है Chester Bernard के बारे में, ठीक है। देखिए Chester Bernard के बारे में हमने देखा कि इनको spiritual father of the social system school कहा जाता है। इन्होंने मैरी पार्कर फोलेट के आइडिया को आगे बढ़ाया है। इनकी ये बुक हमने देखी, functions of executive organisation and management. इनकी थ्योरी देखी, theory of contribution, satisfaction, equilibrium, ठीक है। इसके बाद हमने क्या देखा, थ्री एलिमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशन देखे, इन्होंने तीन एलिमेंट बताए हैं ऑर्गेनाइजेशन के। इसके बाद हमने देखा एक्सेप्टेंस थ्योरी ऑफ अथॉरिटी, जहां पर हमने जोन ऑफ इंडिफरेंस के आइडिया को समझा, ठीक है। अभी हमारा तीसरा टॉपिक है, एकदम न्यू टॉपिक है, Human Relation Theory. ठीक है, तो अभी देखते हैं कि what is Human Relation Theory. तो सबसे पहले आप जान लीजिए कि Human Relation Theory को किसने दिया था। तो Human Relation Theory से रिलेटेड हैं या जुड़े हुए हैं, Human Relation Theory को एल्टन मायो ने दिया था। किसने दिया था? एल्टन मायो ने। ठीक है, साइंटिफिक मैनेजमेंट थ्योरी किसने दिया था? टेलर ने दिया था ना। ठीक है, तो ऐसे ही Human Relation Theory किसने दिया है? एल्टन मायो ने दिया है। ठीक है, देखिए Human Relation Theory, HRT का मतलब क्या है? Human Relation Theory. ठीक है, Human Relation Theory came into existence in 1930 as a reaction to the classical theory. Friends, Human Relation Theory जो है ये किसके रिएक्शन में आई है, किसके अगेंस्ट आई है? ये क्लासिकल थ्योरी के अगेंस्ट आई थी। ठीक है, क्यों आई थी क्लासिकल थ्योरी के अगेंस्ट? क्योंकि जो क्लासिकल थ्योरी है वो एक संगठन के सिर्फ इकोनॉमिक पार्ट पर बल देती है। तो फ्रेंड्स, जो क्लासिकल थ्योरी थी वो जो ह्यूमन पार्ट को, जो ह्यूमन डायमेंशन होता है एक ऑर्गेनाइजेशन का, उसको इग्नोर करती थी। इसीलिए उसके अगेंस्ट जो है एल्टन मायो ने Human Relation Theory को दिया। ठीक है, देखिए जो Human Relation Theory है ना, also known as new classical theory, ये न्यू क्लासिकल थ्योरी के नाम से भी इसीलिए जानी जाती है। ठीक है, क्योंकि ये उसके अगेंस्ट में आई थी। देखिए, classical theory neglected the role of human dimension, ठीक है, human element in the organisation and presented mechanistic view of the organisation. Classical theory आपने पढ़ा था ना, तो हमने क्या देखा था कि क्लासिकल थ्योरी नेग्लेक्ट करती थी ह्यूमन डायमेंशन को, ठीक है, ह्यूमन डायमेंशन को ऑर्गेनाइजेशन में, और क्या प्रेजेंट करती है? एक मैकेनिस्टिक व्यू, एक मैकेनिस्टिक व्यू ऑर्गेनाइजेशन का। ठीक है, इसीलिए तो हर्बर्ट साइमन ने क्लासिकल थ्योरी को मशीन मॉडल कहा था ना, उसकी क्रिटिसिज्म में, आलोचना में, इसीलिए कहा था। ठीक है, देखिए देखिए Elton Mayo concentrated on the study of workers behavior and the production capacity, physical, economic, social aspect. इसीलिए एल्टन मायो ने किस चीज़ पर फोकस किया है, किस चीज़ की स्टडी पर? वर्कर के बिहेवियर की स्टडी पर। ठीक है, वर्कर क्या है? एक ह्यूमन है ना, तो ह्यूमन की स्टडी पर एल्टन मायो ने ज़्यादा फोकस किया है, उसके हर एस्पेक्ट को कवर किया है, physical, economic, social aspect, production capacity, ठीक है, सारे एस्पेक्ट को उन्होंने कवर किया है, इंक्लूडिंग ह्यूमन बिहेवियर। ठीक है, तो देखिए एल्टन मायो की ये बुक्स के नाम हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक हैं। The human problems of an industrial civilisation जो कि 1933 में पब्लिश हुई थी। ठीक है, एल्टन मायो की बुक है। The social problems of an industrial civilisation 1945 में पब्लिश हुई थी। तो यहाँ पर किस चीज़ का अंतर है? यहाँ पर ह्यूमन प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं और यहाँ पर सोशल प्रॉब्लम की बात कर रहे हैं, बाकी तो सब सेम है। ठीक है, इंडस्ट्रियल सिविलाइजेशन। तो ये एल्टन मायो की बुक्स हैं। चलिए देखिए फ्रेंड्स, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो अभी हम देखने जा रहे हैं।
तो ये एल्टन मायो ने एक कॉन्सेप्ट है, ये देखिए होथर्न स्टडीज़ का, ठीक है। तो होथर्न स्टडीज़ का क्या मतलब होता है अभी देखेंगे। इसका जो टाइम पीरियड है वो 1924 से 1932 है। देखिए फ्रेंड्स, होथर्न जो है एक जगह का नाम है जो कि अमेरिका के शिकागो में है, ठीक है। अमेरिका के अंदर ये, ये यूएसए में एक जगह है, ठीक है। तो उस यहाँ पर क्या हुआ था, होथर्न में एक स्टडी कंडक्ट की गई थी, कुछ एक्सपेरिमेंट हुए थे, ठीक है। तो under the leadership of Elton Mayo, तो ये जो स्टडी हुई थी, ये जो एक्सपेरिमेंट हुए थे एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट को लेकर, ये किसके लीडरशिप में हुए थे? एल्टन मायो की लीडरशिप में हुए थे, ठीक है। तो जो आपका जो होथर्न स्टडीज़ हैं ये एल्टन मायो से रिलेटेड है, ठीक है। बस इतना पूछा जाता है कि जो होथर्न स्टडीज़ है ये कौन से थिंकर से रिलेटेड है, ठीक है। तो एल्टन मायो से रिलेटेड है। कभी-कभी इसका टाइम पीरियड भी पूछ लिया जाता है कि ये किस टाइम पीरियड की बात है, तो ये 1924 से 1932 के बीच की बात है, ठीक है। ये ए है, ए ए एच ए डब्ल्यू, ठीक है, होथर्न स्टडीज़। तो फ्रेंड्स जो एल्टन मायो हैं उन्होंने जो है elements of human relation theory बताई है, ठीक है। Human Relation Theory के क्या एलिमेंट्स हैं, क्या विशेषताएं हैं। देखिए Human Relation Theory जो है मेनली किस चीज़ पर फोकस करती है, वो इंडिविजुअल पर फोकस करती है, ठीक है। इंडिविजुअल का क्या मतलब है कि वो हर एक इंसान की बात करती है, इंडिविजुअल की बात करती है, उनके जो भी इमोशंस हैं, जो भी उनका है, ठीक है, जो भी उनके इमोशनल प्रॉब्लम है, जो भी कुछ है, तो उनका जो भी विचार है वो इंडिविजुअल पर फोकस करती है Human Relation Theory, ठीक है। दूसरा इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन। इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में ये आता है कि किसी संगठन में सब लोग कैसे काम करते हैं, सब लोग मिलजुल कर काम करें, ठीक है। तो यही आता है इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन। इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन का मतलब क्या है कि किसी भी संगठन में एक फ्रेंडली, ठीक है, एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट होना चाहिए। तीसरा है पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, जिसमें आपके एल्टन मायो ये बोलते हैं कि अगर कोई भी डिसीज़न होता है तो उसमें सबको साथ लेकर ही डिसीज़न किया जाए। पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, ठीक है, पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, कोई भी डिसीज़न होगा वो सबके सहयोग से हो, उसमें सबके विचार हमें जानने हैं, ठीक है। तो ये है पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट। देखिए तो elements of human relation theory important है, याद रखना, ठीक है। तीन एलिमेंट्स हैं, इंडिविजुअल को फोकस करती है, इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन, एक फ्रेंडली एनवायरनमेंट होना चाहिए एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, संगठन में, ठीक है। और पार्टिसिपेटिव मैनेजमेंट, कोई भी डिसीजन होगा उसमें आप सबकी भागीदारी लीजिए, ठीक है, सबकी भागीदारी से ही कोई भी डिसीजन होगा। तो ये थी हमारी Human Relation Theory जो कि एल्टन मायो ने दी थी, ठीक है। इसमें हमने क्या देखा, देखिए Human Relation Theory Elton Mayo ने दी थी, क्लासिकल थ्योरी के ये रिएक्शन उसके अगेंस्ट में आई थी, ठीक है, क्योंकि क्लासिकल थ्योरी नेग्लेक्ट करती थी ह्यूमन डायमेंशन को, ठीक है, ऑर्गेनाइजेशन में। उसके बाद एल्टन मायो की हमने बुक देखी, फिर हमने देखा कि होथर्न स्टडीज़ जो ये एक्सपेरिमेंट हैं ये एल्टन मायो की ही लीडरशिप में हुए थे, ठीक है। फिर हमने एलिमेंट्स देखे, तीन एलिमेंट्स Human Relation Theory के एल्टन मायो ने बताए, ठीक है। तो फ्रेंड्स यहाँ पर हमारा ये टॉपिक कंप्लीट हो जाता है। अभी हम नेक्स्ट वीडियो में जो है आगे के टॉपिक देखेंगे, ठीक है। अभी बहुत कुछ देखना है तो आप घबराइए मत। हमारे जो ये कोर्स है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का क्रैश कोर्स, ये जल्दी ही कंप्लीट होगा। और आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताएं और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you. और जल्दी ही हम हर यूनिट से रिलेटेड, हर टॉपिक से related P Y Q previous year question की वीडियो भी आपके लिए लेकर आएंगे, ठीक है। अगर आपका सहयोग रहा तो हम दूसरी यूनिट्स को भी देखेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.